Hello students, welcome to our channel. आप सभी का स्वागत है। आज हम सामाजिक विज्ञान Class 9 जो Term 2 का एग्ज़ाम होने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि यहाँ पर क्लियर तरीके से आप समझ सकें। ठीक है, अगर अंत तक नहीं देखिएगा तो कुछ समझ में आने वाला नहीं है। खंड आ है अति अति लघु उत्तरीय प्रश्न, काफ़ी इसमें शॉर्ट आंसर रहेगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, धुरी शक्तियों में मुख्यतः कौन-कौन से देश शामिल थे? ठीक है, ध्यान रखिएगा जर्मनी, इटली और जापान, ये तीनों देश शामिल थे। इसका आंसर है। आगे हम बढ़ते हैं फिर, स्लीपर से आप क्या समझते हैं? रेल की पटरी के आर पार लगे लकड़ी के तख्ते जो पहियों को उनकी जगह पर रोके रखते हैं उसे स्लीपर कहते हैं। यहाँ पर गलती से करते हैं लिखा गया, कहते हैं होना चाहिए। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे। फटाफट वीडियो को भी लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि इस तरह का वीडियो का कंटेंट आप तक जल्द पहुँच सके। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 2 भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, निर्धनता रेखा से आप क्या समझते हैं? यहाँ पर गरीबी रेखा या निर्धनता रेखा, देखो गरीबी रेखा को बोलो या निर्धनता रेखा बोलो, बात बराबर है। आय के उस स्तर को, आय के उस स्तर को कहते हैं जिससे कम आमदनी होने पे इंसान अपनी भौतिक ज़रूरतों को पूरा करने में असमर्थ होता है। तो ये आपका ये भी क्वेश्चन नंबर 3 भी कंप्लीट होता है, क्वेश्चन नंबर 2 भी कंप्लीट होता है, 1 तो ऑलरेडी कंप्लीट है ना। आगे देखते हैं, ध्यान रखिए एक चीज, क्वेश्चन नंबर 1 से टोटल यहाँ पर 7 क्वेश्चन देंगे जिसमें से कोई 5 क्वेश्चन आपको करना है। चौथा क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं क्या है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से आप क्या समझते हैं? सार्वजनिक वितरण प्रणाली का अर्थ सस्ती कीमतें पर खाद्य और खाद्यान्न, यहाँ पर खाद्यान्न वितरण के प्रबंधन की व्यवस्था करना है। गेहूं, चावल, चीनी और मिट्टी के तेल जैसे प्रमुख खाद्यान्नों के को इस योजना के माध्यम से सार्वजनिक वितरण की दुकानों द्वारा पूरे देश में पहुंचाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 4, 3, 2, 1 जो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया जा रहा है इसमें सा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगर हम 5 में बात करा जाए तो क्या है हमारा 5 क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया था? भारत का राष्ट्रीय मानव मानवाधिकार आयोग एक स्वायत्त विधिक संस्था है। इसकी गठन 12 अक्टूबर उन्नीस को हुई थी। याद रखिएगा 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे। यहाँ पर छठा क्वेश्चन, जिसमें से सात क्वेश्चन दिया रहेगा, जो शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे उसमें से आपको केवल पाँच क्वेश्चन बनाने हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर उत्तर जो होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, आपको यहाँ पर पीडीएफ भी प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक, उसके लिए दिक्कत नहीं है। तो हम यहाँ पर सिक्स नंबर पढ़ लेते हैं, क्या है। छः से चौदह साल की उम्र में उम्र के हर एक बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है। संवैधानिक के संविधान के छियासवीं संशोधन द्वारा शिक्षा के अधिकार को प्रभावी बनाया गया है। सरकारी स्कूल सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा उपलब्ध कराएंगे और स्कूल को का स्कूलों का प्रबंधन स्कूल प्रबंधन समितियों द्वारा किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखा जाए तो मानसून में विराम, मानसून में विराम से आप क्या समझते हैं? मानसून में विराम का अर्थ है वह सुख समय जिसमें वर्षा नहीं होती, यानी ऐसा सूखा अकाल हो जाता है उस समय क्या होता है, वर्षा आपका नहीं होता। तो क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर खंड आपका जो खंड वाह है क्या है, लघु उत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। तो यहाँ पर नात्सी लोगों, नासी लोग यहूदियों से घृणा क्यों करते थे? तो इसका पूरे आंसर दिया हुआ, नात्सी लोग द्वारा यहूदियों से घृणा करने का निम्न वजह थी। नात्सी विचार धारा के अनुसार नस्ली श्रेष्ठता के आधार पर यहूदी, यहूदी विश्व की सबसे निम्न स्तरीय नस्ल है तथा जर्मनी के सभी समस्याओं का मूल कारण यहूदी ही है। यहूदी लोग जर्मन समाज से बिल्कुल अलग अलग बिल्कुल अलग बस्तियों में रहते थे, जिन्हें घेटा घेटो कहा जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब दिखाया जा रहा है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर नाइन में औपनिवेशिक काल में व्यावसायिक खेती का क्यों विस्तार हुआ, दो कारण बतावे। औपनिवेशिक काल, औपनिवेशिक काल में विभिन्न कारणों से खेती का तेजी से विस्तार हुआ। निम्न जिनमें से दो नीचे दिया गया। अंग्रेजों ने सीधे तौर पर जूट, चीनी, गेहूं और कपास जैसी व्यावसायिक फसलों की उत्पादन को प्रोत्साहित किया। इन फसलों की मांग बढ़ी। नौटी एच सदी में नाइन्टी एच सदी का यूरोप जहां बढ़ती शहरी आबादी को खिलाने के लिए खाद्यान्न की आवश्यकता थी, औद्योगिक औद्योगिक उत्पादन के लिए कच्चे माल की आवश्यकता थी। दूसरा नंबर है, शुरुआती दिनों में नौटी नाइन्टी एच सदी के औपनिवेशिक राज ने सोचा था कि वन अनुप अनुत्पादक थे, उन्हें जंगल माना जाता था जिसे खेती के तहत लाया जाना था ताकि भूमि कृषि उत्पादों और राजस्व पैदा कर सके और राज्य की आय में वृद्धि कर सके। तो आगे देखते हैं हम क्या है, शहरी क्षेत्रों की ग्रामीण क्षेत्रों में कैलोरी की आवश्यकता क्यों? शहरी क्षेत्रों की अपेक्षा ग्रामीण क्षेत्रों में कैलोरी की आवश्यकता क्यों? चूँकि ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोग अधिक शारीरिक कार्य करते हैं, यानी ग्रामीण जो क्षेत्र में होते हैं वो लोग काम, यानी वो लोग बहुत हार्डवर्क कर होते हैं, एक तरह से हार्डवर्क बहुत करते हैं। अतः ग्रामीण क्षेत्रों में कैलोरी आवश्यकता शहरी क्षेत्रों की तुलना में अधिक मानी गई है। यानी जो ग्रामीण क्षेत्र के होते हैं क्योंकि वो बहुत ही मतलब खटने में माहिर होते हैं, इसलिए उनका जो कैलोरी होता है वो ज़्यादा होता है शहर का तुलना में। और शहर वाला का क्या होता है, दिमागी वर्क ज़्यादा होता है, करते हैं ये लोग शहर वाले। माने गए अनाज आदि रूप। मैं इन कैलोरी आ, लिखा आगे लिखा हुआ है, इन कैलोरी आवश्यकताओं को खरीदने के लिए प्रति व्यक्ति मौद्रिक व्यय की कीमतों में वृद्धि को ध्यान में रखते हुए समय समय पर संशोधित किया जाता है। किसी आपदा के दौरान खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होती है? प्राकृतिक आपदा जैसे सूखा और बाढ़ के कारण खाद्यान्न के कुल उत्पादन में गिरावट आती है। अब जाहिर सा बात है, सूखा पड़ेगा, बाढ़ आएगा तो क्या होगा, उत्पादन में गिरावट आती है। खाद की कमी के कारण मूल्य बढ़ती है। अब जाहिर सा बात है, गिरावट आएगा, खाद का कमी रहेगा तो मूल्य यानी कीमतें बढ़ेगी। कुछ लोग ऊंचे मूल्यों पर खाद्य पदार्थ नहीं खरीद पाते तथा खाद्यान्नों के उत्पादन में कमी के कारण प्रभावित क्षेत्रों में इनकी कमी हो जाती है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है क्या है, लोकतंत्र में चुनाव की आवश्यकता क्यों है? ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। चुनाव एक ऐसा तंत्र है जिसके द्वारा लोग नियमित लोग नियमित अंतराल पर अपने प्रतिनिधियों को चुन सकते हैं और यदि वे चाहें तो उन्हें बदल सकते हैं। चुनाव निम्नलिखित कारणों से आवश्यक माने जाते हैं। किसी भी बड़े समाय समुदाय में सभी लोगों के लिए प्रतिदिन एक साथ बैठना और सभी निर्णय लेना संभव नहीं है। ना ही सभी के लिए सभी मामलों पर निर्णय लेने के लिए समय और ज्ञान होना संभव है। इसलिए अधिकांश लोकतंत्रों में लोग अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन करते हैं जो स्वयं लोगों द्वारा चुने जाते हैं। इन प्रतिनिधियों के चुनाव के लिए चुनाव ज़रूरी है। दूसरा नंबर, चुनाव पार्टी के आधार पर लड़े जाते हैं। बहुमत प्राप्त करने वाली पार्टी सरकार बनाती है। अगर सरकार अपने वादों के अनुसार काम करने में विफल रहती है तो लोग इसे बदल सकते हैं। वे चुनाव के जरिए यह बदलाव लाती हैं। इस प्रकार चुनाव लोगों का सरकार पर नियंत्रण करने में सक्षम बनाते हैं। मानवाधिकार से आप क्या समझते हैं? किसी भी व्यक्ति के जीवन स्वतंत्रता, समानता और सम्मान का अधिकार ही मानवाधिकार है। मनुष्य योनि में जन्म लेने के साथ मिलने वाला प्रत्येक अधिकार मानवाधिकार की श्रेणी में आता है। संविधान में बनाए गए अधिकारों से बढ़कर महत्व मानवाधिकारों का माना जा सकता है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वर्णों का वर्णन करें, उनके मुख्य वृक्ष का नाम लिखें। ये वन प्रायद्वीप में अधिक वर्ष वाले भागों और उत्तर प्रदेश व बिहार के मैदानी भागों में, यानी उत्तर प्रदेश व बिहार बिहार में भी ये काफ़ी पाई जाती हैं। भारत में ये वन बहुयात में पाए जाते हैं, बड़ी मात्रा में जाए, इन्हें मानसून वन भी कहा जाता है। ये वन 70 से 2000 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। सहतूत, अनार, आंवला, भुर्न, शीशम, अंजीर, गुम्बी, सेब, बांस, शॉल और अमलतास पतझड़ी पेड़ों के कुछ उदाहरण हैं। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यहाँ पर वन संरक्षण के उपाय का वर्णन करें। सारे आंसर दिया हुआ है वन संरक्षण का कैसे आप उसको उपाय कर सकते हैं। पर्यावरण के संरक्षणार्थ वर्णों को संरक्षण अत्यंत आवश्यक प्रतीत होता है। वन संरक्षण हेतु देश में संशोधित राष्ट्रीय वन नीति 1988 में लागू की गई थी की गई है। इस वन नीति के मुख्य लक्ष्य पारिस्थितिक संतुलन के संरक्षण और पुनः स्थापन द्वारा पर्यावरण स्थायित्व को बनाए रखना है। इस लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु वन संरक्षण के लिए निम्नलिखित उपाय आवश्यक है। तो देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब बताया जा रहा है, ठीक है। अगर आपको चाहते हैं आप इसका पीडीएफ तो आराम से मिल सकता है, ठीक है। किसी देश के आर्थिक विकास और निर्धनता उन्मूलन के बीच एक गहरा संबंध है, इस कथन की व्याख्या करें। तो एक बार आप बताइएगा कि आपको ज़रूरत है तो आपको हम यहाँ पर पीडीएफ आराम से प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। भारत के चुनाव प्रणाली के विभिन्न घटकों का वर्णन करें, ये हमारा आराम से हम आपको सबका पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर आराम से पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। वीडियो को फटाफट लाइक भी करें। और रही बात इंग्लिश मीडियम वाले क्या सोच रहे हैं कि क्या केवल हिंदी मीडियम के लिए ही काम किया जा रहा है, इंग्लिश मीडियम के लिए काम नहीं किया जाएगा, तो आपको बता दें आप यहाँ पर एक चीज़ कर सकते हैं, जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट है ध्यान दीजिएगा, सॉरी इंग्लिश मीडियम वाले ध्यान दीजिएगा। अगर इसको धुरी शक्तियों में मुख्यतः कौन-कौन से देश शामिल हैं थे, बस आप जर्मन इस मतलब जो भी हिंदी में उसको इंग्लिश में ट्रांसलेशन कर लेना। अगर गूगल ट्रांसलेशन है तो वहाँ पर आप कॉपी पेस्ट करके जान सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और फटाफट शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video.